दोस्तों वेलकम कहता हूं आप सबको अपने चैनल में। अच्छा जी, आज मेरे पास Redmi Note 11 मौजूद हैं और रिक्वेस्ट ये थी कि अगर हम Redmi Note 11 पे custom rom flash करते हैं, यूज़ करने के बाद अगर हम stock rom की तरफ जाना चाहें तो एक प्रॉपर tutorial video बनाएं ताकि किस तरह हम जो है stock rom की तरफ जा सकेंगे। तो जनाब मेरे पास आज जो मेरे नोट Redmi Note 11 में जो रोम मौजूद है वो custom rom ही है, MIUI version जो कि 13.0.9 है, लेकिन Leon है। Leon जो है custom rom है जो मैंने bootloader अनलॉक करके इसे फ्लैश किया था। अच्छा, अब stock rom की की तरफ जाने के लिए डेफिनेटली आपने custom rom flash किया होगा तो आ, सेट का bootloader जो है वो ऑलरेडी अनलॉक होगा और आप stock rom जाने के लिए अगर इन केस आपका सेट अपडेट नहीं हो रहा है और आप मैनुअली फ्लैश करना चाहते हैं तो सेट का bootloader अनलॉक करना पड़ेगा। कैसे अनलॉक होगा, tutorial video का लिंक मेरे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वो वीडियो देखें, सेट का bootloader अनलॉक करें, फिर आप stock rom flash कर सकते हैं। और वो दोस्त जो custom rom यूज़ कर रहे हैं, लाइक मैं यूज़ कर रहा हूँ, मेरे सेट का bootloader ऑलरेडी अनलॉक है, मैं अब फ़ौरन जो है stock rom flash कर सकता हूँ। तो stock rom flashing के लिए सबसे पहला जो काम कीजिएगा, डेटा ज़रूर सेव करें, डेटा सारा वॉश आउट हो जाएगा, ज़रूरी सेव कीजिएगा। बैटरी चेक करें, मिनिमम 50% का चार्ज होना ज़रूरी है। इसके अलावा जो दो ज़रूरी काम हैं वो ये है कि अगर आपने लॉक स्क्रीन पासवर्ड लगाया हो, पासवर्ड सिक्योरिटी में जाके इसे टर्न ऑफ कर दीजिएगा। मी अकाउंट यूज़ करते हैं तो सिंक करके रिमूव करें। इसी तरह अकाउंट सिंक में जाके और गूगल अकाउंट को भी सिंक करके रिमूव कर दीजिएगा। ठीक है जी, ये सारे काम आपने कर दिए हो, सिंपली अभी आप सेट को पावर ऑफ कर दीजिएगा। इस प्रोसीजर के लिए डेटा केबल की ज़रूरत पड़ेगी, कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी और साथ साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मेरी वीडियो से अगर आपको मदद मिल रही हो तो नोटिफिकेशन को भी टर्न ऑन कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक they दीजिएगा, सबके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है ताकि सबके पास इन्फॉर्मेशन जाए, नॉलेज जाए, वो लोग भी फ्लैश कर सके जिनको नहीं पता। तो सबसे पहले हमें अपने सेट का जो है, जैसे Redmi Note 11 दो वेरिएंट आते हैं, एक NFC आता है और एक नॉन NFC। तो आप कोशिश कीजिएगा कि जो सेट आपके पास है वही रोम फ्लैश कीजिएगा। अब आपको कैसे पता कि आपका सेट का जो कोड है वो क्या है, कोड नेम, इसके लिए क्या करना होगा, सिंपली आपको पहले सेट तो पावर ऑफ होना ज़रूरी है। सेट पावर ऑफ होगा, डेटा केबल जो है लेफ्ट राइट हैंड में होल्ड करें, सेट को लेफ्ट हैंड में, वॉल्यूम डाउन की को प्रेस करके रखिएगा, केबल कनेक्ट करें मोबाइल फ़ोन से। थोड़ी देर में सेट जो है बूट हो जाएगा फास्ट बूट मोड में, ऑरेंज कलर में जो है फास्ट बूट आ गया, केबल कनेक्टेड है मोबाइल फ़ोन के साथ। कंप्यूटर की तरफ आइएगा, Platform Tools वाला फोल्डर को ओपन करें, CMD वाली फाइल होगी, इस पर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे लेफ्ट क्लिक करें और अगली विंडो पे यस कीजिएगा तो कमांड विंडो जो है वो ब्लैक कलर में ओपन हो जाएगा। यहाँ कमांड टाइप कीजिएगा फास्ट बूट स्पेस डिवाइसेस चेक करने के लिए कि आपका सेट जो है वो कनेक्टेड है। यस, ये रहा जी, सेट कनेक्टेड है, मेरा सीरियल नंबर है, फास्ट बूट में सेट बूटेड है। अब कोड नेम चेक कीजिएगा, जिसके लिए कमांड टाइप करें F A S T B double O T fast boot space G E T V A R get var space product P R O D U C T enter कीजिएगा। तो ये देखिएगा एस पी प्रोडक्ट के आगे एस पी ई एस, मेरा सेट जो है वो नॉन एन एफ सी वाला है जो एस पी ई एस है। अगर ये आगे एन होता S P E S N तो ये एन एफ सी वाला डिवाइस होता। ठीक है जी, कोड नेम का पता चल गया है। मैं कमांड विंडो को बंद करूँगा और इस फाइल एक्सप्लोर को भी बंद करूँगा। अब आऊँगा मैं अपने ब्राउज़र की तरफ ताकि आपको मैं बताता चलूँ कि किस तरह हमें डाउनलोडिंग करनी है। तो ये वेबसाइट है, लिंक मौजूद है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करें, ये वेबसाइट ओपन होगी। नीचे आइएगा तो यहाँ आपको डिवाइसेस नज़र आएगा, इस पर क्लिक करें और एस पी ई एस टाइप कीजिएगा जो कोड नेम आपके सेट का था। जैसे मेरा सेट का कोड नेम एस पी ई एस है, अगर एन है तो आपको एन यहाँ नज़र आ रहा है, एस है तो ये रहा। तो मेरा एस पी एस है तो मैं इस पर क्लिक करके मैं इसे सेलेक्ट करूँगा, Download पे क्लिक करूँगा तो अगला विंडो ओपन होगा जिसमें आपको नीचे आएंगे तो यहाँ आपको तमाम फाइल्स नज़र आएगी। अब यहाँ आपको एन एफ सी वाली फ़ाइल भी नज़र आ रही है, नॉन एन एफ सी वाली भी फ़ाइल नज़र आ रही है। हमारा सेट जो है नॉन एफ सी है, नॉन एन एफ सी है, तो ये रहा जी global Redmi Note 11 global. In case if you are having like India variant, go for India variant, or Russia or double E A, any other variant you can go for that, but I have a global variant so I will go for the global. अब यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा आगे रिकवरी और fast boot, recovery fast boot global के आगे, तो मैं फास्ट बूट Download करूँगा। ये रहा जी, ये लाइन है fast boot 13.0.9 currently updated version available है। इस तरफ आइएगा, ये 5.7 जी की बी की फाइल है। Download वाले सेक्शन पर क्लिक कीजिएगा, अगले विंडो पे शायद ऐड आ जाए तो इसे क्लोज़ कर दीजिएगा। एक और विंडो ओपन होगा, नीचे आइएगा तो ये रहा जी Redmi Note 11 code name और वर्जन MIUI का स्टेबल और फास्ट बूट। ये रहा फास्ट बूट, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नीचे मज़ीद आएंगे तो आपको एक और सेक्शन भी नज़र आएगा जिसमें सेम सब कुछ वही होगा। यहाँ पर रिकवरी होगा, हमें रिकवरी Download नहीं करनी है, हमें फास्ट बूट Download करना है। तो टाइप आगे फास्ट बूट को चेक कर लीजिएगा, फुल रोम पे क्लिक कीजिएगा तो अगले विंडो पे आपके पास जो है डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी। और जब ये डाउनलोडिंग कंप्लीट हो जाए तो आप अपने ब्राउज़र को टर्न क्लोज़ कर सकते हैं। ये रही वो फाइल जो मैंने Download कर रखी हुई है ऑलरेडी 13.0.9 जो कि फास्ट बूट में है। अब इसे सबसे पहले यहाँ एक्सट्रैक्ट कीजिएगा, सेम फोल्डर में एक्सट्रैक्ट कीजिएगा और विन जिप या विन रार, अगर विन रार हो तो वो ज़्यादा बेस्ट है। चलें जी, फोल्डर जो है रोम फाइल एक्सट्रैक्ट हो गई है। तकरीबन छः से सात मिनट लगे एक्सट्रैक्ट होने में। एक्सट्रैक्टेड फोल्डर पे डबल क्लिक करेंगे, एक और फोल्डर आपको इनसाइड नज़र आएगा। इस पर डबल क्लिक कीजिएगा तो ये तमाम फाइल्स आपको यहाँ नज़र आएंगी। अब आप यहाँ से बैक कीजिएगा और इस पर्टिकुलर फोल्डर को जो कि इनसाइड वाला फोल्डर है इसे यहाँ से कॉपी कीजिएगा। अब आपको बताता चलूँ, ये बहुत ज़रूरी है, ये वाला जो इनसाइड वाला फोल्डर है इसे कॉपी करके कंप्यूटर के main hard drive C D E F किसी भी हार्ड ड्राइव के मेन पार्टीशन में आइएगा। फॉर एग्जांपल मैं अपने एफ़ वाले फोल्डर पे, अपने एफ़ वाले हार्ड ड्राइव पे क्लिक करूँगा तो मैं बाहर आ गया और अब मैं यहाँ पर वो वाली रोम फाइल जो मैंने वहाँ से कॉपी की थी यहाँ पेस्ट कर दूँगा। ये बहुत ज़रूरी है, काफ़ी लोग नहीं करते हैं, मुझे मैसेजेस करते रहते हैं कि आ, जो है एरर आ रहा है, परेशानी आ रही है। तो एरर और परेशानी की वजह यही होती है कि आप जो है सब फोल्डर के अंदर या तो डेस्कटॉप पे रख के ट्राई करते हैं फ्लैशिंग की, या सब फोल्डर में सब फोल्डर में रख के आप ट्राई करते हैं। तो इसे बाहर निकाल के मेन हार्ड ड्राइव के पार्टीशन में इसको कॉपी किया करें। वेट करें, कॉपी हो जाए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों, वो फोल्डर जब आप कॉपी कर लेंगे तो आपको शायद नीचे नज़र आएगा, क्योंकि हमेशा न्यूली फाइल या फोल्डर कॉपी जो करते हैं वो नीचे ही होता है। तो ये रहा वो फोल्डर जिससे मैंने अभी कॉपी किया था। अब इसे F2 प्रेस करके इसे रीनेम करके इसे ज़रा शॉर्ट कर दीजिएगा। क्या कीबोर्ड पे जो राइट एरो की है वो प्रेस करें और फिर यहाँ से इरेज करना शुरू करें और M तक ला के छोड़ दीजिएगा, एंटर प्रेस कर दीजिएगा। अब इसी फोल्डर को जो 13.0.9 है जो आपने अभी न्यू लोग कॉपीड किया और इसे रीनेम किया, इस पर डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो तमाम फाइल्स आपको यहाँ नज़र आएगी। अब देखिएगा मोबाइल फ़ोन की तरफ आइएगा, क्योंकि टाइम काफ़ी लगा। एक नज़र देख लीजिएगा कि मोबाइल फ़ोन स्टिल बूटेड है फास्ट बूट मोड में। यस, मेरा सेट अभी भी बूटेड है, my set is still booted into fast boot mode. Otherwise अगर आप देखें कि सेट रीस्टार्ट हो गया ऑटोमेटिकली, ज़्यादा टाइम नहीं रोकता फास्ट बूट में, तो आपको वही तरीका अपनाना होगा जो मैंने पहले किया सेट को फास्ट बूट में बूट करने का। अगर आपका सेट ऑलरेडी, जैसे मेरा सेट भी ऑलरेडी बूटेड है तो ज़रूरत नहीं है। अब केबल कनेक्टेड है। अब आइएगा कंप्यूटर स्क्रीन की जानिब। अब यहाँ ज़रा ध्यान दीजिएगा, देखें like let me explain this in English. If you want to relock the bootloader of your mobile phone, like you want to flash stock ROM and, and, and also you want to relock the bootloader with the flashing a stock ROM, then you will go for the flash all lock. आपने डबल क्लिक करना है फ्लैश ऑल लॉक। अगर आपने सेट पर स्टॉक रोम फ्लैश करना है और सेट को, सेट का bootloader रीलॉक करना है तो ठीक है। In case, in my situation, I do not want to relock the bootloader. I just want to flash stock ROM and I want my set bootloader to remain to be remain unlocked. Then I will go for flash all. That's all. अगर आपने रीलॉक नहीं करना है तो फ्लैश ऑल पर डबल क्लिक कर दीजिएगा, फ्लैशिंग शुरू होगी, कमांड विंडो ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, फ्लैशिंग शुरू होगी, टाइम लगेगा। Now you have you all you all you have to do is to wait and let the flashing complete, then we will continue. और ये भी बताता चलूँ कि ये बेटर तरीका है, this is the better way to flash stock ROM nowadays currently with new devices, not with the old devices but the new devices. Flashing तकरीबन एंड होने को है, जैसी फ्लैशिंग कंप्लीट होगी ये कमांड विंडो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा और सेट रीबूट हो जाएगा।
फ्लैशिंग कंप्लीट हो गई है। देखा आपने, कमांड विंडो ऑटोमेटिकली क्लोज हो गया है। कंप्यूटर से हमारा काम ख़त्म है जी। अब आपने केबल डिस्कनेक्ट करनी है मोबाइल फ़ोन से और मोबाइल फ़ोन बहुत जल्द जो है बूट करना शुरू करेगा stock rom की जानिब। Finally first boot complete. Setup screen आपके सामने, मैं सेटअप स्क्रीन को कंप्लीट करता हूँ। चलिए दोस्तों, रोम जो है बेहतरीन फ्लैश हो गया है और हम दोबारा वापस आ गए हैं, बल्कि मैं वापस आ गया हूँ custom rom से Miui stock rom की जानिब। करंटली 13.0.9 जो है अपडेटेड वर्जन है। ऑल स्पेसिफिकेशन पे टैप करूँगा तो बस आपको एक चीज़ यहाँ दिखाता चलूँ, ये बेस बैंड के नीचे नंबर देख लीजिएगा। ठीक है जनाब, अगर वीडियो से आपको मदद मिली हो तो लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। अपनी सेहत का ख्याल रखें। आपसे फिर दूसरी वीडियो में मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।